Hello friends, welcome to Exam Trainer YouTube channel. Exam Trainer YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज जो हम आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट किए हैं, इसमें देखेंगे रेलवे एग्जाम, एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए स्पेशल भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को। तो ये आपका इस भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का पार्ट वन है। तो प्लीज़ आप जो है स्टार्ट करने से पहले, और आप यदि जो है हमारे Exam Trainer यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप जो है हमारे Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर ले, ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास इसे शेयर भी करें। और जो भी आपको अपने जो है सुझाव देने हैं तो आप कमेंट के माध्यम से सुझाव दे सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। पहला क्वेश्चन आपके सामने कि रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? पहला ऑप्शन है महात्मा गांधी ने, पंडित नेहरू ने, लाला लाजपत राय ने, बाल गंगाधर तिलक ने। तो रविंद्रनाथ टैगोर को जो है गुरुदेव की उपाधि जो है महात्मा गांधी ने दी थी, यानी इस क्वेश्चन का right answer option number A. अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव यानी गुरुदेव की उपाधि जो है महात्मा गांधी ने दी थी, जबकि गांधी जी द्वारा चंपारण सत्याग्रह का सफल नेतृत्व करने के कारण रविंद्रनाथ टैगोर ने पहली बार उन्हें महात्मा कहा था। यानी कि रविंद्रनाथ टैगोर को जो है महात्मा गांधी ने गुरुदेव की उपाधि दी और महात्मा गांधी को जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने पहले महात्मा कहा। यानी कि गांधी जी द्वारा गांधी जी द्वारा चंपारण सत्याग्रह का सफल नेतृत्व करने के कारण रविंद्रनाथ टैगोर ने पहली बार उन्हें क्या कहा, यानी महात्मा गांधी को महात्मा नाम से पुकारा। तो ये दो चीज़ें आपको इसमें सीखने की मिली। रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव महात्मा गांधी ने कहा और महात्मा जो है गांधी जी को महात्मा किसने कहा, तो रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा। तो ये एक से क्वेश्चन से आपको दो क्वेश्चन का आंसर आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किस व्यक्ति को सामान्यतः गुरुदेव के नाम से जाना जाता था? किस व्यक्ति को सामान्यतः गुरुदेव के नाम से जाना जाता था? पहला ऑप्शन है राजगुरु, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी। तो अभी इस क्वेश्चन को देखा हमने, तो ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर रविंद्रनाथ टैगोर को जो है गुरुदेव के नाम से जाना जाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही है। अब इसकी डिटेल्स है कि गुरुदेव की संज्ञा प्रसिद्ध साहित्यकार एवं नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर को प्रदान की जाती है और वर्ष 1901 में उन्होंने शांति निकेतन में एक विद्यालय प्रारंभ किया, जो वर्ष 1918 में विश्व भारती नाम से विश्वविख्यात विश्वविद्यालय में परिवर्तित हो गया। यानी कि विश्व भारती नाम से विश्वविख्यात विश्वविद्यालय जो है परिवर्तित हो गया और इन्होंने शांति निकेतन उसका नाम रखा था प्रारंभ में, और 1918 में वो जो है भारती नाम से विश्वविख्यात विश्वविद्यालय में परिवर्तित हो गया। और वर्ष 1913 में उनके गीतों की पुस्तक गीतांजलि को साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया था। तो ये था रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वह औरत कौन है जिसने स्वतंत्रता के लिए लड़ने के लिए भारतीय महिलाओं की जागृति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और उन्हें भारत की कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। पहला ऑप्शन है विजय लक्ष्मी पंडित, दुर्गाबाई देशमुख, सरोजनी नायडू, मैडम भिकाजी कामा। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C, Sarojini Naidu को जो है भारत की कोकिला के नाम से भी जाना जाता है और जो है वो स्वतंत्रता के लिए लड़ने के लिए भारतीय महिलाओं की जागृति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। यानी इस क्वेश्चन का right answer option number C. अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो सरोजिनी नायडू अट्ठारह से उन्नीस सौ उनचास प्रख्यात कवयित्री और राष्ट्रवादी नेत्री थी और वर्ष 1925 में कानपुर में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चालीसवें वार्षिक अधिवेशन में वे कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनी। चालीसवें वार्षिक अधिवेशन में कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनी 1925 में और इन्हें भारत कोकिला कहकर जो है सम्मानित किया गया। डायरी लेखन, नाटक, उपन्यास आदि सभी जो है विधाओं में उन्होंने रचनाएँ की हैं। तो ये था इनका डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे बुलाया जाता था? फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे बुलाया जाता था? पहला ऑप्शन है महात्मा गांधी को, खान अब्दुल गफ्फार खां को, सी राजगोपालचारी को और लाला लाजपत राय को। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number B है, खान अब्दुल गफ्फार खां को जो है फ्रंटियर गांधी के नाम से पुकारा जाता है या बुलाया जाता है। यानी इस क्वेश्चन का right answer option number B. अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो ब्रिटिश भारत के भूतपूर्व उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत के पेशावर ज़िले, अब जो की है आपका पाकिस्तान में, के एक गांव में जन्मे अब्दुल गफ्फार खां सामान्यतः सीमांत गांधी यानी फ्रंटियर गांधी के बादशाह खां, फ़ख्र ए अफ़गान आदि नामों से जाने जाते हैं। उन्हें जो है सामान्यतः सीमांत गांधी यानी फ्रंटियर गांधी भी कहा जाता है, बादशाह खां भी कहा जाता है और फ़ख्र ए अफ़गान भी कहा जाता है। इतने नामों से जाने जाते हैं और इन्हें वर्ष जो है उन्नीस सौ सतासी में भारत रत्न की उपाधि से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ सतासी में जो है इन्हें भारत रत्न की उपाधि से सम्मानित किया गया। और ब्रिटिश भारत के भूतपूर्व उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत के पेशावर जिला अब पाकिस्तान के गांव में जन्मे अब्दुल गफ्फार खां। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किस व्यक्ति को बादशाह खान के नाम से जाना जाता था? मोहम्मद अली जिन्ना, अब्दुल कलाम आज़ाद, खान अब्दुल गफ्फार खान और खान अब्दुल वली खान। इस क्वेश्चन का right answer option number C, Khan Abdul Ghaffar Khan को ही बादशाह खान के नाम से भी जाना जाता है। तो अभी हमने देखा डिटेल्स की फ्रंटियर गांधी, बादशाह खान और फ़ख्र अफ़गान, ये तीन नाम आप याद रखिए, ये तीनों नाम आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ज़्यादा तो पूछा जाता है आपका सीमांत गांधी या फ्रंटियर गांधी, बट आप बादशाह खान और फ़ख्र अफ़गान ये ज़रूर याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, लेडी विद द लैम्प के नाम से किसे जाना जाता है? लेडी विद द लैम्प के नाम से किसे जाना जाता है? पहला ऑप्शन है मैडम कामा, फ्लोरेंस नाइटिंगेल, सरोजनी नायडू और एनी बसेंट। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number B है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल को जो है लेडी विद द लैम्प के नाम से जाना जाता है। अब इसकी डिटेल्स क्या है? तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल को आधुनिक नर्सिंग आंदोलन का जनक माना जाता है और दया व सेवा की प्रतिमूर्ति फ्लोरेंस नाइटिंगेल यानी कि the lady with the lamp यानी दीपक वाली महिला के नाम से भी जाना जाता है और इन्हीं के नाम से ये प्रसिद्ध है, दीपक वाली महिला के नाम से क्या है प्रसिद्ध है, यानी the lady with the lamp Florence Florence Nightingale को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ऐसे जियो जैसे कि आपका आखिरी दिन है, ऐसे जियो कि जैसे कि यह आपका आखिरी दिन है, ऐसे सीखो कि आपका आप हमेशा जीवित रहेंगे। यह शब्द किसके द्वारा कहे गए हैं? पहला ऑप्शन है महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू और APJ Abdul Kalam. D option आपका चाणक्य। तो इस क्वेश्चन का right answer option number A, Mahatma Gandhi ने ही कहा था कि ऐसे जियो जैसे कि यह आपका आखिरी दिन है और ऐसे सीखो कि आप हमेशा जीवित रहेंगे, यानी इस क्वेश्चन का right answer option number A. अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो lives as if you were to die tomorrow और learn as if you were to live forever, यानी ऐसे जियो जिए मानो आप कल तक ही जीवित रहने वाले हैं और ऐसे सीखे सीखे ऐसे मानो आप हमेशा के लिए जीवित रहने वाले हैं। ये किसने कहा था? महात्मा गांधी द्वारा वर्णित सूक्ति है, यानी कि ये जो है महात्मा गांधी ने कहा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। सहिष्णुता के अभ्यास में उसका दुश्मन ही उसका सबसे अच्छा शिक्षक होता है। सहिष्णुता के अभ्यास में उसका दुश्मन ही उसका सबसे अच्छा शिक्षक होता है, यानी कि in practice of tolerance one's enemy is the best teacher. यह शब्द किससे ने कहा था? पहला ऑप्शन है गौतम बुद्ध, महात्मा गांधी, बराक ओबामा और दलाई लामा। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number D है, दलाई लामा ने कहा था कि सहिष्णुता के अभ्यास में, इन प्रैक्टिस ऑफ टॉलरेंस, उसका दुश्मन उसका सबसे अच्छा शिक्षक होता है, यानी one's enemy is the best teacher. ये कथन जो है दलाई लामा ने कहा था, यानी डी आंसर राइट आंसर है। तो सहिष्णुता के अभ्यास में उसका दुश्मन ही उसका सबसे अच्छा शिक्षक होता है, यानी कि in practice of tolerance one's enemy is the best teacher. यह शब्द तिब्बती धर्मगुरु हैं दलाई लामा द्वारा ये कही गई एक सूक्ति है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत की राष्ट्रीय प्रतिज्ञा के रचयिता कौन थे? राष्ट्रीय प्रतिज्ञा के रचयिता कौन थे? पहला ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र चटर्जी और पिड्डा पीडी मारी वेंकट सुब्बा राव और पिंगली वेंकैया। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C, पिंड पिड्डी मारी वेंकट सुब्बा राव जो है भारतीय की भारत की राष्ट्रीय प्रतिज्ञा के रचयिता हैं। अब इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो आइए डिटेल्स देखते हैं क्या है। तो भारत का राष्ट्रीय शपथ भारत गणराज्य के प्रतिनिधि प्रतिनिष्ठा की शपथ है और विशेष रूप से गणतंत्रता दिवस एवं स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर सार्वजनिक स्थानों पर उच्चारित होता है। और वर्ष उन्नीस सौ बासठ में पिड्डीमारी वेंकट सुब्बा राव द्वारा तेलुगु भाषा में रचा गया था और बाद में इसका अनुवाद करके भारत की सभी अन्य क्षेत्रीय भाषाओं में इसका प्रसार किया गया। तो ये है राष्ट्रीय शपथ, भारत गणराज्य के प्रतिनिधि की शपथ है, यानी कि जो आपका हम यूँ कहें तो आपका राष्ट्रीय प्रतिज्ञा जो होता है, हम जो शपथ लेते हैं, जो मंत्री शपथ लेते हैं, वही चीज़ है राष्ट्रीय शपथ, भारत गणराज्य के प्रतिनिधि की शपथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से अनुसरण किए जाने वाले धर्म एवं पवित्र पुस्तक की कौन सी जोड़ी असंग असंगत है? पहला ऑप्शन है इस्लाम कुरान, सिख धर्म गुरु ग्रंथ साहिब, जैन धर्म उपनिषद और ईसाई धर्म बाइबल। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जैन धर्म का उपनिषद नहीं होता है, ये गलत है। इस्लाम धर्म का कुरान होता है, सिख धर्म का गुरु ग्रंथ साहिब होता है और ईसाई धर्म का बाइबल होता है, बट जैन धर्म का जो है उपनिषद नहीं होता है, यानी सी ऑप्शन सही है। अब क्या होता है जैन धर्म की आइए बात करते हैं। तो कुरान, गुरु ग्रंथ साहिब एवं बाइबल इस्लाम धर्म, सिख धर्म और ईसाई धर्म के प्रमुख ग्रंथ हैं, जबकि उपनिषद जो है वैदिक धर्म से संबंधित धर्म ग्रंथ है, न कि जैन धर्म से। तो ये त्रिपिटक जो है जैन धर्म से है। तो इस तरीके से आपका जो है याद रख सकते हैं सारी चीज़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मनुस्मृति का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? पहला ऑप्शन है H C H G Wells, George Buhler, Ralph Griffith और एच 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 विल्सन। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number B है, जॉर्ज वुलर जो है मनुस्मृति का अंग्रेजी में अनुवाद किया था जॉर्ज बुलर ने, यानी ऑप्शन नंबर सी सही है, ए, बी सही है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं। तो डिटेल्स आपके सामने कि डिटेल्स है कि भारत में वेदों के उपरांत सर्वाधिक मान्यता और प्रचलन मनुस्मृति का ही है और मनुस्मृति का अंग्रेजी अनुवाद कई बार हो चुका है और डॉक्टर जॉर्ज वुलर का अनुवाद सर्वश्रेष्ठ है। उन्होंने एक विद्वतापूर्ण विद्वतापूर्ण भूमिका में कतिपय समस्याओं का उद्घाटन भी किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है जॉर्ज बुलर, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है वेदों की जो है मनुस्मृति का इंग्लिश में अनुवाद किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हिंद स्वराज के लेखक कौन थे? पहला ऑप्शन जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर, बाल गंगाधर तिलक और महात्मा गांधी। तो इस क्वेश्चन का right answer option number D, Mahatma Gandhi जो है हिंद स्वराज के लेखक थे। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं। तो हिंद स्वराज महात्मा गांधी की रचना है और इसकी रचना वर्ष 1909 में इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका की अपनी यात्रा के दौरान गांधी जी ने पानी के जहाज़ पर की थी और यह सर्वप्रथम इंडियन ओपिनियन में प्रकाशित हुई थी। तो यह था इस प्रश्न का डिटेल्स। तो उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर।
तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के पास इसे शेयर भी करें। और यदि आप हमारे इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर लें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जो भी आपको सुझाव देना आप कमेंट करके सुझाव ज़रूर दें। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट.